नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आप सबका हमारे YouTube channel पर। दोस्तों मैं हूं सौरभ और आप देख रहे हैं परफेक्ट मोबाइल सॉल्यूशन। दोस्तों ये जो हैंडसेट है Redmi brand का है और मॉडल नंबर है Redmi 6। अ, दोस्तों आज का जो ये मेरा वीडियो है इसका टॉपिक ये है Mi account unlock. ठीक है, आपके पास अगर Redmi का कोई भी हैंडसेट हो, सिर्फ 6a के लिए नहीं ये वीडियो है, ये वीडियो Redmi का जो भी हैंडसेट आपके पास हो, कोई भी मॉडल हो, और अगर आपकी डिवाइस Mi account lock है, ठीक है, मैं यहाँ से दिखा देता हूँ। हम्म, ये देखिए कुछ इस तरह का इंटरफेस आएगा, दिस डिवाइस इज़ लॉक्ड। तो ये, अ, अ, जो है कि, अ, हमारी डिवाइस जो है कि Mi account lock है, और अगर आपके पास Redmi की डिवाइस है और Mi account lock है तो कैसे आप उसको घर बैठे बिल्कुल विदाउट एनी चार्ज, आपका कोई पैसा नहीं लगना, कैसे आप इसको अनलॉक करेंगे, इसके बारे में मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा। आपके पास कोई भी हैंडसेट हो, बहुत आसानी से आप इसका Mi account unlock कर पाएंगे। लेकिन यहाँ दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले कुछ कंडीशन मैं आपको बता देता हूँ। जब आपने Mi account create किया तो आपने जो उसमें मोबाइल नंबर, अगर मोबाइल नंबर के थ्रू कनेक्ट, आईडी क्रिएट किया है तो आपके पास मोबाइल नंबर का होना बहुत ज़रूरी है। अगर आपने जीमेल आईडी के थ्रू क्रिएट किया हुआ है तो जीमेल आईडी का होना बहुत ज़रूरी है। ठीक है, ये हमारी डिवाइस है। सबसे पहले हमको करना क्या होगा, डिवाइस को वाईफाई के थ्रू कनेक्ट करना होगा। तो हम यहाँ पे ओपन वाईफाई सेटिंग पे क्लिक करेंगे और इस डिवाइस को हम वाईफाई के थ्रू कनेक्ट कर लेंगे। ठीक है, आप यहाँ देख सकते हैं, ये देखिए मैंने अपने डिवाइस को ऑलरेडी कनेक्ट किया हुआ है, तो आप भी अपने डिवाइस को किसी वाईफाई के थ्रू कनेक्ट कर लीजिए। ठीक है, इसके बाद बैक जाते हैं और यहाँ मैं, अ, दूसरी चीज़ आपको दिखा देता हूँ। यहाँ एक्टिवेट दिस डिवाइस पे क्लिक करेंगे तो यहाँ कुछ इन्फॉर्मेशन आपको मिलेगी। थोड़ा सा मैं यहाँ जूम करता हूँ और आपको दिखाता हूँ, एक मिनट। ये देखिए जो अकाउंट है, ठीक है, ये अकाउंट है जो हमने आईडी बनाई थी, वो ये आईडी यहाँ पे शो कर रहा है। ठीक है, दूसरा नीचे देखिए ये मोबाइल नंबर शो कर रहा है, यहाँ पे कुछ हिंट आपको दिख रहा है, प्ल-, प्लस नाइन्टी वन है, नाइन है, कुछ डैश है, उसके बाद six nine, uh, sorry six three nine one five है। ठीक है, यानी कि ये नंबर हमने, अ, इस नंबर के को मतलब इस आईडी में क्रिएट, इस नंबर का यूज करके ये आईडी हमने क्रिएट की थी। ठीक है, तो इसलिए दोस्तों मैंने बताया कि आपके पास मोबाइल नंबर या जीमेल आईडी का होना बहुत मस्ट है, बहुत ज़रूरी है। अब चलते हैं अपने पीसी पे और आपको बताते हैं कि कैसे इसको पासवर्ड रीसेट करके आप अपनी आईडी, इस डिवाइस को अनलॉक कर पाएंगे। ठीक है, हम अपने, अ, पीसी पे आ गए और यहाँ हमने अपना ब्राउज़र खोला और इसमें टाइप किया गूगल डॉट कॉम। ठीक है, ये गूगल का पेज ओपन हो गया। यहाँ सर्च बॉक्स में हम लिखेंगे sign in with M I account. ठीक है, यहाँ पे हमको सर्च बॉक्स में लिखना है sign in with M I account. ठीक है, ये रहा नीचे की तरफ आप देख रहे हैं sign in with M I account. ठीक है, आप इस पर क्लिक कर दीजिए। ठीक है, उसके बाद ये जो पेज खुलेगा तो यहाँ फर्स्ट पेज आप देख रहे हैं Mi account sign in, आपको इस पर क्लिक करना है।
ठीक है, इस पर क्लिक करने के बाद एक दूसरा पेज ओपन हो जाएगा। तो थोड़ा सा नीचे आएंगे तो आप देखेंगे लिखा है साइन इन विथ पासवर्ड। ये नीचे की तरफ देखिए साइन इन विथ पासवर्ड, आपको इस पर क्लिक करना है। ठीक है, फिर एक दूसरा पेज ओपन हो जाएगा। तो और थोड़ा नीचे आ जाइए और नीचे की तरफ लिखा है फॉरगेट पासवर्ड, आप इस पर क्लिक करिए। ठीक है, तो ये रीसेट पासवर्ड का एक पेज ओपन हो जाएगा। ठीक है, तो रीसेट पासवर्ड करके आप अपने डिवाइस को अनलॉक कर पाएंगे। यहाँ दोस्तों मैंने आपसे बोला, हमने हमारी जो मोबाइल थी Redmi 6, अ, उसको, अ, उसमें जो आईडी क्रिएट की गई थी वो मोबाइल नंबर के थ्रू क्रिएट की गई थी। ठीक है, तो जो मोबाइल नंबर हमने डाल के वो आईडी क्रिएट की थी वो मोबाइल हम नंबर हम यहाँ पे ऐड करेंगे। ठीक है, ये देखिए हमने मोबाइल नंबर यहाँ पे अपना डाल दिया। ठीक है, यहाँ आपको ध्यान देने वाली बात यह है कि यहाँ जो आपका ये कंट्री कोड है, चूँकि मैं इंडिया से हूँ तो मैं यहाँ से इंडिया हमने सेलेक्ट किया प्लस नाइन्टी वन। यहाँ बहुत सारी कंट्री आपको दे रखी है, आप जिस कंट्री से हो वो कंट्री आप यहाँ सेलेक्ट कर सकते हैं। ठीक है, उसके बाद, अ, मोबाइल नंबर डालने के बाद यहाँ से सिंपल हम नेक्स्ट करेंगे। ठीक है, एक दूसरा पेज ओपन हो जाएगा। ये देखिए अकाउंट वेरिफिकेशन, और ये मोबाइल नंबर का जो इंडिकेशन यहाँ पे दे रहा है कि हिंट दे रहा है कि इस मोबाइल नंबर पे एक ओटीपी जाएगी, तो हम यहाँ से सेंड कर देंगे। और सेंड करने के बाद जो ओ-, अ, मोबाइल नंबर पे ओटीपी जाएगी छः अंकों की, वो ओटीपी हमें यहाँ पे इंटर करना है और यहाँ से क्लिक कर देना है, सबमिट कर देना है। ठीक है, सबमिट करने के बाद एक दूसरा पेज ओपन हो जाएगा रीसेट पासवर्ड। ठीक है, तो आपको, अ, यहाँ पे पासवर्ड जो है कि रीसेट पासवर्ड में आपको एक न्यू पासवर्ड जो है कि टाइप करना है। ठीक है, कम से कम आठ अंकों का पासवर्ड हो। ठीक है, जो आप पासवर्ड ऊपर टाइप करेंगे सेम पासवर्ड आपको नीचे टाइप करना है, इस बात का आप ध्यान दीजिएगा। कुछ पासवर्ड टाइप करने में कुछ कंडीशन होती है जो कि आप नीचे देख सकते हैं। ये आठ से सोलह अंकों के बीच का होना चाहिए, इसमें कुछ अंक होने चाहिए, कुछ नंबर होने चाहिए, कुछ स्पेशल कैरेक्टर होने चाहिए। ठीक है, तो सेम पासवर्ड जो आप ऊपर की तरफ टाइप करते हैं सेम नीचे भी आप टाइप करिए। ठीक है, उसके बाद जब पासवर्ड आप टाइप कर लेते हैं तो नीचे की तरफ आइए और इसे सबमिट कर दीजिए। ठीक है, ये देखिए रीसेट पासवर्ड हो गया और ये, अ, यहाँ पे, अ, सही का मार्क आ गया, यानी कि चेंज पासवर्ड सक्सेसफुली, आपका पासवर्ड पूरी तरह चेंज हो गया। ठीक है, अब सिंपल आप चलेंगे अपने डिवाइस में और यहाँ हम आ गए अपने डिवाइस की तरफ और हम यहाँ आपको दिखा देते हैं। डिवाइस हमारी चूँकि वाईफाई के थ्रू पहले से कनेक्ट है। ठीक है, तो हम यहाँ से बैक चलते हैं और एक्टिवेट दिस डिवाइस पे क्लिक करेंगे और जो पासवर्ड हमने वहाँ डाला हुआ था सेम पासवर्ड यहाँ पे टाइप करेंगे। याद रहे दोस्तों, इस डिवाइस को अनलॉक करने के लिए ये देखिए मैंने पासवर्ड यहाँ पे टाइप किया। ठीक है, अब यहाँ पे हम, अ, ये जो एक्टिवेट लिखा हुआ है ग्रीन कलर का, हम इस पर क्लिक कर देंगे और अब आप देखेंगे ये देखिए वेरीफाइंग पासवर्ड और अब हमारी डिवाइस अनलॉक हो जाएगी। ये देखिए डिवाइस हमारी पूरी तरह से अनलॉक हो गई। तो इस तरह आप अपने किसी भी Redmi डिवाइस का पासवर्ड रीसेट करके आप अपनी डिवाइस का Mi account remove कर सकते हैं। लेकिन दोस्तों मैंने आपको वीडियो में साफ-साफ ये बात बता दी कि दो चीज़ों का होना बहुत ज़रूरी है। पहला, जिस नंबर से आपने आईडी क्रिएट की थी, दूसरी कि आ, जिस जीमेल आईडी से आपने क्रिएट की थी। तो ये दोनों चीज़ अगर आपके पास होती है तभी आप अपने डिवाइस को आ, का Mi account unlock कर पाएंगे, ठीक है। अनलॉक करने के बाद चूँकि यहाँ मैं दिखा देता हूँ दोस्तों, आप की डिवाइस जो है कि एफ आर पी लॉक हो जाती है, यानी कि Google Account Lock हो जाती है, ठीक है। क्योंकि आपने डिवाइस को हार्ड रीसेट किया था और हार्ड रीसेट करने की वजह से ये डिवाइस जो है कि Mi account lock हो गई थी, ठीक। तो अब यहाँ पे आपको यहाँ देखेंगे, अभी मैं आपको दिखा देता हूँ कि आपकी डिवाइस जो है कि एफ आर पी लॉक है। ये देखिए यहाँ, यहाँ दोस्तों, यहाँ आप देख सकते हैं ये लिखा है अनलॉक आफ्टर फैक्ट्री रीसेट, ठीक है। तो यहाँ चूंकि हमको पासवर्ड नहीं पता है और पासवर्ड नहीं पता हो था इसलिए डिवाइस को हार्ड रीसेट किया गया और हमारी डिवाइस फाइनली Mi account उसमें ऐड था, इसलिए डिवाइस जो है कि Mi account lock हो गई, ठीक है। तो चूंकि हमें पासवर्ड भी नहीं पता है तो यहाँ पे हम use my Google account instead पे क्लिक करेंगे। ये रहा, हम इस पर क्लिक करेंगे और अब दोस्तों यहाँ पे आप देखेंगे कि आपकी डिवाइस जो है कि ये देखिए verify your account, Google account lock हो गई। तो अगर आपके पास Redmi का 6 है और Google Account Lock है तो इसका Google Account कैसे रिमूव करना है इसके बारे में भी मैं आपको बता देता हूँ, ठीक है। तो चलते हैं हम बिल्कुल बैक होम पेज पे, बिल्कुल हमको बैक जाना होगा होम स्क्रीन पे, सॉरी यहाँ पे, और ठीक है। अब यहाँ से हम नेक्स्ट करेंगे। यहाँ से आप ध्यान से देखिएगा कि कैसे आपको इसका Google Account remove करना है। यहाँ से नेक्स्ट किया, नेक्स्ट, नेक्स्ट, ठीक है। और हम यहाँ आ गए, हमारी डिवाइस वाईफाई के थ्रू कनेक्ट है। हम सिंपल यहाँ पे ऐड नेटवर्क पे क्लिक करेंगे, ठीक है। यहाँ ऊपर की तरफ लिखा है एस एस I D, ये रहा एस एस I D, हम यहाँ पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे हमको टाइप करना है YouTube dot com without space, याद रहे कोई आपको स्पेस नहीं रखना है, यूट्यूब डॉट कॉम, ठीक है। हमने टाइप किया यहाँ पे। अब यहाँ पे हमको होल्ड करके रखना है। कुछ देर बाद एक नया ऑप्शन खुल जाएगा। आप ऊपर की तरफ देखिए, सर्च के बगल में ये दो गोल बना हुआ है, आपको इस पर क्लिक करना है सर्च के बगल में, ठीक है। जैसे ही क्लिक करेंगे आपके डिवाइस का जो यूट्यूब का एप्लीकेशन है वो ओपन हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ आपको आ, करना क्या है, ये जो आ, सर्च बॉक्स है, सर्च बॉक्स पे क्लिक करना है और यहाँ पे आपको टाइप करना है हमारे चैनल का नाम, यानी कि आपके चैनल का नाम जो है परफेक्ट मोबाइल सॉल्यूशन। आप यहाँ पे टाइप कर दीजिए परफेक्ट मोबाइल सॉल्यूशन, ठीक है, और इसे आप सर्च कर लीजिए।
ठीक है, मैंने सर्च किया, चैनल आ गया हमारा। ठीक है, तो यहाँ आप दूसरा वीडियो जो देख रहे हैं, ये Redmi 5 वाला वीडियो जो है, इस वीडियो को आप प्ले कर दीजिए। ठीक है, जैसे ही वीडियो प्ले होगा तो आप ये डिस्क्रिप्शन एरो देख रहे हैं, ये वाला, ठीक है, आपको इस पर क्लिक करना है। ठीक, और थोड़ा सा आप नीचे जाएंगे, ये डिस्क्रिप्शन बॉक्स का खुल गया और ये लिंक है, आपको दिख रहा है नीचे की तरफ Apk Link, और ये लिंक है, आपको इस पे लिंक पे क्लिक करना है। जैसे ही आप लिंक पे क्लिक करेंगे, आपके मोबाइल का जो डिफ़ॉल्ट ब्राउज़र है क्रोम, वो ओपन हो जाएगा। ठीक है, यहाँ से नो thanks. ठीक है, ये ब्राउज़र ओपन हो गया। अब यहाँ पे सिंपल हमको टाइप करना है एड्रेस बॉक्स में ऊपर की तरफ, यहाँ ऊपर की तरफ हमको टाइप करना है गूगल डॉट कॉम। ठीक है, ये रहा गूगल डॉट कॉम, तो आप टाइप कर लीजिए। ठीक है, ये गूगल का पेज ओपन हो गया। ठीक है, अब यहाँ हमको ये सर्च बॉक्स में टाइप करना है QuickShortCutMaker. यहाँ सर्च बॉक्स में आपको टाइप करना है, ये रहा QuickShortCutMaker. ठीक है, उसके बाद ये जो पहला पेज आपको दिख रहा है QuickShortCutMaker 2.4.0, आप इस पर क्लिक करिए। यहाँ से आप लेटेस्ट वर्जन जो है थोड़ा सा ऊपर कर लेंगे। ठीक है, ये रहा लेटेस्ट वर्जन, हम यहाँ से लेटेस्ट वर्जन पे क्लिक करेंगे। ठीक है, और उसके बाद ये जो ग्रीन कलर का दिख रहा है डाउनलोड, हम यहाँ से डाउनलोड पे क्लिक कर देंगे। ठीक है, तो यहाँ ये एप्लीकेशन डाउनलोड हो जाएगा, यहाँ से हम ओके कर देंगे। और ये अभी नीचे देख रहे हैं डाउनलोड हो रहा है। जैसे ये डाउनलोड हो जाएगा इसे हम ओपन कर लेंगे। ये देखिए डाउनलोड हो गया, यहाँ से हम सिंपल ओपन कर लेंगे। ठीक है, और अब इसे हमको बस सिंपल इंस्टॉल कर लेना है, तो इसे हम इंस्टॉल कर लेंगे। और जैसे ही हमारा QuickShortCutMaker इंस्टॉल हो जाएगा, इसे हम यहाँ से ओपन कर लेंगे। ठीक है, ओपन हो गया। अब यहाँ पे हमको क्लिक करना है, ये जो एक्टिविटी के बगल में आपको एप्लीकेशन दिख रहा है, ठीक है, उस पर क्लिक करना है। यहाँ हमारे पास एक मेमोरी कार्ड है, ये रहा, ठीक, और इसमें कुछ एप्लीकेशन है दोस्तों। ठीक है, कुछ एप्लीकेशन मैंने इसमें पहले से मूव कर लिया है और इस मेमोरी कार्ड को मैं यहाँ पे लगा दे रहा हूँ। ठीक, और अब यहाँ एक्टिविटी के बगल में जो आपको एप्लीकेशन दिख रहा है, आपको इस पर क्लिक करना है। आ, ये रहा एप्लीकेशन, आपको इस पर क्लिक करना है। ठीक, थोड़ा सा नीचे जाएंगे तो आपको मिलेगा फाइल मैनेजर, ये रहा, आपको फाइल मैनेजर पे क्लिक करना है और उसके बाद ये ट्राई पे क्लिक कर देना है। तो यहाँ जो आपका फाइल मैनेजर है ये ओपन हो जाएगा। उसके बाद ऊपर की तरफ ये फाइल है, आप उस पर क्लिक करिए और यहाँ आपको दिख रहा है इंटरनल स्टोरेज। ठीक है, तो आपको इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ नीचे की तरफ दिखेगा एसडी कार्ड, आप एसडी कार्ड पे क्लिक कर दीजिए। यहाँ ये दो एप्लीकेशन जो मैंने डाला था, इसमें मूव किया था मेमोरी कार्ड में, वो आपको दिख रहा है। तो यहाँ सबसे पहले आपको ये जो एंड्रॉयड वाला एप्लीकेशन है यानी कि गूगल अकाउंट मैनेजर, आपको इसे इंस्टॉल कर लेना है। यहाँ से परमिशन देना है, बैक जाना है और इसे इंस्टॉल कर लेना है।
तो ध्यान रहे दोस्तों, सबसे पहले आपको गूगल अकाउंट मैनेजर को इंस्टॉल करना होता है। ये इंस्टॉल हो गया, हम बैक जाएंगे और फिर यहाँ पे अकाउंट लॉगिन जो है आप इस पर क्लिक करिए और इसको इंस्टॉल कर लीजिए। ये F R P bypass application होता है, ठीक है, तो आप इसे इंस्टॉल कर लीजिए। ठीक है, एप्लीकेशन इंस्टॉल हो गया, इसे आप ओपन कर लीजिए। जैसे ही आप ओपन करेंगे तो ऊपर की तरफ देखिए थ्री डॉट बना हुआ है, आप उस पर क्लिक करिए और उसके बाद ब्राउज साइन इन पे क्लिक करिए और उसके बाद यहाँ से नीचे से ओके। ठीक है, ये गूगल का साइन इन पेज यहाँ पे आपका ओपन हो जाएगा। ये देखिए गूगल का साइन इन पेज ओपन हो गया। यहाँ पे आप कोई जीमेल आईडी, आपके पास जो भी वर्किंग जीमेल आईडी हो वो आईडी यहाँ पे आप ऐड कर दीजिए। मैंने अपनी जीमेल आईडी डाल दी और अब यहाँ से हम इसको नेक्स्ट करेंगे। नीचे से यहाँ से एरो है, नेक्स्ट कर देंगे और उसके बाद यहाँ उसका जो जीमेल आईडी हमने डाली है यहाँ पे पासवर्ड उसका डालना होगा। हमने पासवर्ड अपना डाला और यहाँ से फिर से नेक्स्ट कर दिया। ठीक है, अब क्या होगा दोस्तों, ये जो जीमेल आईडी है इस डिवाइस में साइन इन हो जाएगी। ये देखिए जैसे ही साइन इन होगी हम फिर से हमारी डिवाइस ऑटोमेटिकली बैक आ जाएगी और यहाँ पे डिवाइस को सिंपल हम रिबूट कर देंगे, यानी कि रीस्टार्ट कर देंगे। ठीक है, अब क्या होगा दोस्तों, ये जो जीमेल आईडी हमने डाली थी वो जीमेल आईडी इस डिवाइस में साइन इन हो जाएगी और अब आपकी डिवाइस का जो एफआरपी लॉक है वो रिमूव हो जाएगा। तो इस तरह दोस्तों आपके पास अगर Redmi 6 है या Redmi का कोई भी डिवाइस है और एफ आर पी लॉक है तो आप इस वीडियो को देखने के बाद बहुत आसानी से अपना F R P lock remove कर पाएंगे। Mi account के लिए मैं फिर से एक बात रिपीट कर देता हूँ, आपके पास मोबाइल नंबर, जो जिस मोबाइल नंबर से आपने क्रिएट किया हुआ था वो मोबाइल नंबर होना बहुत ज़रूरी है, या जिस जीमेल आईडी से क्रिएट किया था वो जीमेल आईडी होना बहुत ज़रूरी है। ठीक है, ये देखिए रिबूट किया हमने अपनी डिवाइस को, अब हमारी डिवाइस चालू हो चुकी है। ठीक है, अब यहाँ से सिंपल हम नेक्स्ट करेंगे, यहाँ बॉक्स है, बॉक्स को चेक करेंगे और नेक्स्ट करेंगे। ठीक है, और यहाँ से बस सिंपल एंड्रॉयड सेटअप है और यहाँ आप देखेंगे कि जो जीमेल आईडी हमने डाली थी वो सक्सेसफुली इस डिवाइस में ऐड हो गई है। अभी मैं आपको दिखा देता हूँ, यहाँ से डोंट कॉपी, ठीक है, और ये देखिए अकाउंट एडेड और ये जीमेल आईडी भी यहाँ पे शो कर रही है जो जीमेल आईडी हमने डाली थी। ठीक है, अब यहाँ से हम नेक्स्ट कर देंगे। अब यहाँ से सिंपल एंड्रॉयड सेटअप है। तो इस तरह दोस्तों आप Redmi के किसी भी डिवाइस का F R P lock remove कर पाएंगे। एक बार दोस्तों मैं फिर से आपको रिपीट कर देना चाहूँगा कि ये वीडियो जो मैंने बनाया है, मैंने इसीलिए सारी बातें बिल्कुल सही सही और सही स्टेप में आपको सारी चीज़ें बताने की कोशिश की है ताकि आपको फ्रॉड ना फील हो, क्योंकि मैं वीडियो में कोई भी मैं फेक वीडियो नहीं बनाता, मैं सारी चीज़ें जो मैं फेस करता हूँ उसी पे बनाता हूँ। इसलिए आपको Mi Account अनलॉक करना है तो अगर आपको आपके मोबाइल का जो आपने मोबाइल नंबर यूज करके क्रिएट किया था वो मोबाइल नंबर नहीं मालूम है या जीमेल आईडी नहीं मालूम है तो आपको सर्विस सेंटर विजिट करना होगा या किसी नज़दीकी दुकानदार के यहाँ विजिट करना होगा, तब जाके आपकी डिवाइस अनलॉक हो पाएगी। अदरवाइज आपको मोबाइल नंबर का मालूम होना, जीमेल आईडी का मालूम होना बहुत ज़रूरी है। तो यहाँ दोस्तों आपने देखा आपकी डिवाइस पूरी तरह से एफआरपी अनलॉक हो गई और डिवाइस आपकी पूरी तरह से चालू हो गई। सब कुछ होने के बाद यहाँ आप अपनी डिवाइस को रीसेट ज़रूर कर लें, ठीक है। यहाँ आप सिंपल यहाँ पे जो आपने Mi Account डाला था उसे साइन आउट कर लें और डिवाइस को रीसेट कर लें। थैंक यू दोस्तों, वीडियो पूरा देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you, thank you so much.